नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूजरूम पोस्ट मैं हूँ आपके साथ ख्यातिया रोडा बॉलिवर्ट के भाईजान सल्मान खान को मिली धमकी के राज से अब परदे खुलने लगे हैं असल में महराष्ट पुलिस ने जब लॉरेंस की शूटर से खास महाकाल को पूने से पकड़ा तो उसने कहीं खुलासे कर दिये हैं जिसमें से एक राज सल्मान खान और उनके पिता सलीम खान को धमकी से भी जुड़ा है पुलिस के सामने ये बात अब साफ हो गई है कि लॉरेंस के अलावा कैनडा में बैठे दो गैंक्सटर गोल्डी बराड और विक्रमजीत सिंग बराड को तिगडी ने धमकी का सारा ताना बाना बुना था इस बीच सल्मान खान की धमकी भरी चिठी के मास्टर माइंड विक्रमजीत सिंग बराड की फोटो सामने आई है विक्रमजीत सिंग बराड कभी अननपाल का करीबी था अननपाल के इंकाउंटर के बाद विक्रमजीत सिंग बराड लॉरेंस के गैंक से जुड़ गया विज़र काला राना को थाईलेंड से टिपोर्ट करवाया था। लॉरेंस ने प्लान बी तयार किया हुआ था। इसके तहर्ट पहले गोल्डी बराड को कैनड़ा भगवाया। उसके बाद विक्रमजीत को कैनड़ा भीजा। सूत्रों के मुताविक लॉरेंस ने कैनड़ा मे गोल्डी को नौर्थ इंडिया का अबरेशन समभालने को दिया जबकि विक्रमजीत साउथ इंडिया का काम समभालता है। गोल्डी और विक्रमजीत ने मिलकर सलमान खान और सलीम खान को धमकी भरी चिट्टी दी थी। शूटर से देश कामले उर्फ महाकाल से हुई जगा दिलवाई गई थी जिस जगा वो सुभा सेर के बाद सुस्ताते थे रविवार को सलीम खान रूटीन के तहर तहलने के बाद अपने पसंददा बेंच पर थोड़ा अराम करने के लिए बैठने जा रहे थे मगर उससे पहले ही अचानक उनके एक गाड की नजर बेंच प लिखी थी बस जीवी और लवी लिखा था अब ये जीवी और लवी क्या है ये तो साफ नहीं पर इसका फुल फॉर्म निकाले तो जीवी से गोल्डी बरार और लवी से लॉरेंस बिशनौई है जाहिर है इस चिठी के मिलने के बाद मुंबई पुलिस भी हरकत में आ गई इत्तिफाक से ये लॉरेंस बिशनौई ने पहले ही सल्मान खान को दमकी दे रखी है 2018 में लॉरेंस बिशनौई ने बकाईदा सल्मान खान को जान से मानने की दमकी दी सूत्रों के मुताबिक बाद ने पूश्टाच में बताया था कि सल्मान खान पर फिल्म रेडी की शूटिंग के दोरान हमला करने के साजश की गई थी मगर दोर से निशाना लगाने वाले राइफल का इंतजाम तब नहीं हो पाया था और जिस सन्पत नहरा को ये काम सौपा गया वो पकड़ा गया था लिहाजा धमकी और हालात को देखते हुए सलीन खान ने फौरण बानरा थाने में शिकायत दर्स करा दी मुंबई पुलिस के मुताबिक जेल में बन गैंस्टर लौरिंस बिश्णौई और सलमान खान और उनके पिता सलीम खान को पत्र बेजा था उसके गैंग के तीन लोग जालौर राजिस्थान से मुंबई में पत्र छोड़ने आये थे और आरोपी सौरब महाकाल से मिले थे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर भी कर दे साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें किसी और नहीं जानकारी के साथ आप से फिर होगी मुलकात, तब तक के लिए दीजे जासत, नमस्कार